Hello friends, welcome on my YouTube channel Microbiology by Santosh Napte. Friends, आज के इस वीडियो में हम हमारे भारत के जो अलग अलग टॉप यूनिवर्सिटीज़ है उस यूनिवर्सिटीज़ के एंट्रेंस एग्ज़ाम के बारे में जानने वाले हैं। और ये जो एंट्रेंस एग्ज़ाम वहाँ पे कंडक्ट की जाती है ये अलग अलग पीजी कोर्सेज के लिए कंडक्ट की जा रही है। और हमारा जो फोकस है ये specifically MSc microbiology, MSc microbial biotechnology, MSc biological sciences और एमएससी बायोटेक्नोलॉजी। तो ये चार सब्जेक्ट में माइक्रोबायोलॉजी रिलेटेड जो सब्जेक्ट में है इसमें एमएससी एंट्रेंस एग्ज़ाम कैसे कंडक्ट की जाती है ये अलग अलग यूनिवर्सिटी में, उसके बारे में हम इंफॉर्मेशन लेने वाले हैं। तो पहले हम देखेंगे सावित्रीबाई फुले Pune UNiversity पुणे, उसके बाद हम देखेंगे Punjab University Chandigarh, then we will see about the entrance exam of Jawaharlal Nehru University Delhi, उसके बाद हम देखेंगे Chandigarh University Mohali, then we will see about the entrance exams of Guru Nanak Dev University Amritsar Punjab, उसके बाद हम देखेंगे Maharaja Sayajirao Gaekwad University Baroda, and last में हम देखेंगे Birla Institute of Technology and Science. तो ये जो 7 यूनिवर्सिटीज़ है हमारे भारत देश में जो टॉप यूनिवर्सिटीज़ है, और हमेशा स्टूडेंट्स की यही इच्छा रहती है कि ऐसे ये और जो अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ है इंडिया में, उन यूनिवर्सिटी में हमें कुछ भी करके एमएससी को एडमिशन मिलनी चाहिए। तो हम स्पेसिफिकली ये 7 यूनिवर्सिटी में आज के इस वीडियो में हम देखेंगे। तो पहले हम देखेंगे सावित्रीबाई फुले Pune UNiversity पुणे। तो इस यूनिवर्सिटी द्वारा एमएससी माइक्रोबायोलॉजी के लिए एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट की जाती है। तो इस एंट्रेंस एग्जाम के बारे में हम देखेंगे, उसके बाद हम अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ की एंट्रेंस एग्जाम के बारे में देखेंगे। तो फ्रेंड्स, पहले हम देखेंगे सावित्रीबाई फुले Pune UNiversity पुणे, जिसे एक टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटी माना जाता है इंडिया में। और इस यूनिवर्सिटी के डिपार्टमेंट ऑफ माइक्रोबायोलॉजी द्वारा जो एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट की जाती है, ये एंट्रेंस एग्जाम मल्टीपल चॉइस की रहती है। मतलब यहाँ पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहते हैं और जिसमें 20 मार्क्स के जो क्वेश्चंस है वो जनरल टाइप के क्वेश्चंस रहते हैं, which is common to all subject और PG subject, and subject related questions जो है वो 40 क्वेश्चंस यहाँ पे रहते हैं। मतलब हमें Microbiology की एंट्रेंस एग्जाम को अपीयर होना है तो 40 क्वेश्चंस जो है ये सब्जेक्ट रिलेटेड रहेंगे एंड 20 मार्क्स के जो क्वेश्चंस है वो जनरल टाइप के क्वेश्चंस रहेंगे। ऐसे टोटल मिल के जो रहेगा वो 100 मार्क्स की ये एंट्रेंस रहेगी जो Savitribai Phule Pune University department of microbiology द्वारा कंडक्ट की जाती है और इसमें 100 मार्क्स का ये क्वेश्चन पेपर रहेगा। और जो सिलेबस है इस एंट्रेंस एग्जाम के लिए, ये पुणे यूनिवर्सिटी का जो बीएससी का सिलेबस है फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर या थर्ड ईयर का, ये सिलेबस इस एग्जाम को रहता है। तो आपको जो बीएससी का जो सिलेबस है पुणे यूनिवर्सिटी का, वो सिलेबस आपको देखना है एंड उसके अकॉर्डिंगली आपको इस एग्जाम के लिए, इस एंट्रेंस एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना है। After qualifying in this entrance exam you will get admission in microbiology department of Savitribai Phule Pune University Pune. उसके बाद हम देखेंगे दूसरी जो यूनिवर्सिटीज़ है वो है Punjab University Chandigarh. तो दूसरी यूनिवर्सिटी है यहाँ पे Punjab University Chandigarh और इस यूनिवर्सिटी द्वारा जो पीजी के एडमिशन के लिए जो एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट की जाती है उसे कहते हैं PUCET, that is Punjab University common entrance test. और इस एंट्रेंस टेस्ट का जो ड्यूरेशन है या फिर टाइम जो है वो 1.5 आवर है, मतलब that is 120 minutes. और इसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे। उसके बाद जो एलिजिबिलिटी है, मतलब बायोलॉजिकल साइंस का जिसका ग्रेजुएशन बायोलॉजिकल साइंस में कंप्लीट हुआ है वो कोई भी कैंडिडेट इस एग्जाम को अपीयर हो सकता है। और इस यूनिवर्सिटी में जो पीजी कोर्सेस है Microbiology रिलेटेड वो है माइक्रोबियल बायोटेक्नोलॉजी। तो यहाँ पे प्लेन Microbiology की जगह पे यहाँ पे माइक्रोबियल बायोटेक्नोलॉजी ये कोर्स कंडक्ट किया जाता है और इस कोर्स को माइक्रोबियल बायोटेक्नोलॉजी को एडमिशन दी जाती है PUCET द्वारा, मतलब Punjab university common entrance test द्वारा इसको एडमिशन दी जाती है। और जो क्वेश्चंस, नंबर ऑफ क्वेश्चंस है इसमें वो है 75 multiple choice questions with only one correct answer. तो इस तरह से ये Punjab University द्वारा एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट की जाती है एमएससी माइक्रोबियल बायोटेक्नोलॉजी के एडमिशन्स के लिए। तो इस PUCET में जो क्वेश्चंस रहेंगे माइक्रोबियल बायोटेक्नोलॉजी के एडमिशन के लिए जो एंट्रेंस कंडक्ट की जाती है उसमें, तो that questions will be based on fundamentals of microbiology and biotechnology. क्योंकि ये जो कोर्स है ये माइक्रोबियल बायोटेक्नोलॉजी कोर्स है, इसीलिए जो फंडामेंटल जो सिलेबस है Microbiology और बायोटेक्नोलॉजी का, उस पर डिपेंड यहाँ पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे। उसके बाद हम देखेंगे फ्रेंड्स, तीसरी यूनिवर्सिटी जो है which is a reputed university in India and the name of that university is Jawaharlal Nehru University Delhi. तो Jawaharlal Nehru University Delhi की जो एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट की जाती है, तो ये कंडक्ट की जाती है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा, जो एक ऑटोनॉमस एजेंसी है और जिनका काम है अलग अलग एंट्रेंस एग्जाम या फिर अलग अलग एग्जाम्स, जैसे कि नेट है, उसके बाद नीट की एग्ज़ाम है, ये कंडक्ट की जाती है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी द्वारा और उसका नाम है that is NTA। तो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में जो PG courses के लिए एडमिशन दी जाती है और जो एंट्रेंस वहाँ पे कंडक्ट की जाती है, उस एंट्रेंस का नाम है JNUEE, मतलब जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जामिनेशन। और इस यूनिवर्सिटी की जो एंट्रेंस एग्जाम है जिसे हम JNUEE कहते हैं, तो इसका जो मोड ऑफ एग्जामिनेशन है ये ऑनलाइन एग्जामिनेशन है, जिसे हम लैन बेस्ड CBT या local area network based computer based test कहते हैं। और जो ड्यूरेशन इस एग्जाम का है वो है 3 hours, that is 180 minutes का ये ड्यूरेशन है। उसके बाद जो टाइप ऑफ क्वेश्चंस इसमें रहेंगे वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे, MCQs रहेंगे and that and marks per question that will be 1 and there is no negative marking and the medium of this test will be English language only. And the eligibility for this Jawaharlal Nehru University entrance examination, it is BSc or BTech or equivalent examination in biological sciences or in biotechnology. So this is the that pattern of this JNUEE, Jawaharlal Nehru University entrance examination, which is conducted by National Testing Agency. So this is about the third university we have seen, or the pattern of that examination, entrance examination we have seen. Then next we will see about the that is Chandigarh University Mohali, और इस एग्जाम के इस यूनिवर्सिटी के द्वारा जो एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट की जाती है उसे कहते हैं CUCET, that is Chandigarh University Common Entrance Test. उसके बारे में अब हम इंफॉर्मेशन लेंगे। तो फ्रेंड्स, Chandigarh University भी Mohali में जो एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट की जाती है, ये हमारे अगर रिलेटेड हम देखेंगे तो ये इंडस्ट्रियल Microbiology एंड बायोटेक्नोलॉजी के लिए यहाँ पे हम देखेंगे। और इस एग्जाम का एंट्रेंस एग्जाम का नाम है CUCET, that is Chandigarh University common entrance test. और इस एंट्रेंस के टेस्ट के लिए जो एलिजिबिलिटी चाहिए, मतलब MSc को अगर आपको एडमिशन लेना है इस यूनिवर्सिटी में, MSc industrial microbiology हो या फिर MSc biotechnology हो, तो आप कम से कम बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए, at least 50% marks in that bachelor's degree, and that degree should be in any branch of life sciences, that is, or it should be in agriculture, it should be in pharmacy or veterinary or medicine, that is MBBS degree students, they can also apply for this MSc in industrial microbiology or biotechnology. And जो ड्यूरेशन रहेगा इस एंट्रेंस एग्जाम का वो 120 मिनट्स का रहेगा, 2 आवर्स का रहेगा। एंड जो पैटर्न है क्वेश्चंस का वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे एंड उसके बाद 1 marks for each question will be there. तो एक क्वेश्चन जो रहेगा वो 1 मार्क का रहेगा and there is no negative marking. तो ये हो गया पैटर्न, that is CUCET, मतलब Chandigarh university common entrance test. और ये Chandigarh University ये एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है एंड बेस्ट यूनिवर्सिटी है which is located in Mohali. उसके बाद हम देखेंगे गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी Amritsar. ये भी एक अच्छी यूनिवर्सिटी है, टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटी है। और इस यूनिवर्सिटी में जो एडमिशन दी जाती है गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी Amritsar में, ये Microbiology एंड बायोटेक्नोलॉजी के लिए यहाँ पे हमारे लिए स्पेशली है। और जो फॉर Microbiology, मतलब अभी तक इनकी डेट गई नहीं है, तो 30 जून तक आप यहाँ पे इस एंट्रेंस एग्जाम के लिए अप्लाई कर सकते हो, जो जिसे गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी और अमृतसर में ये एंट्रेंस एग्जाम होती है। और इसके लिए जो एलिजिबिलिटी है, मतलब जो पात्रता है, ये बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए बायोलॉजिकल साइंसेस में, लाइफ साइंसेस में, चाहे वो जूलॉजी हो, बॉटनी हो, Microbiology हो या फिर बायोटेक्नोलॉजी हो। तो ये स्टूडेंट्स अगर इन सब्जेक्ट में उनका ग्रेजुएशन हुआ है तो ये गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी Amritsar द्वारा जो एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट की जाती है उसे अप्लाई कर सकते हैं। और बाद में अगर अच्छा स्कोर आ गया उनका तो उन्हें Microbiology या बायोटेक्नोलॉजी में वहाँ पे एडमिशन मिल सकता है। तो ये हो गए गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी Amritsar पंजाब।